Hello friends, welcome to Mantra video Vidya series. मेरा नाम है रामा। इस ट्यूटोरियल में आप जानेंगे Preference सेटिंग में ऑटो सेव के बारे में। ऑटो सेव एक तरीके से वीडियो एडिटर्स की लाइफलाइन होती है। ऑटो सेव प्रोजेक्ट होना अति आवश्यक है, क्योंकि होता क्या, जब आपका कोई प्रोजेक्ट क्रैश होता है, करप्ट होता है या डिलीट हो जाता है, उस समय आपका ऑटो सेव बहुत काम आता है। video editing इंडस्ट्री में यदि आप एडिटर हैं तो ऑटो सेव किसी भी प्रोजेक्ट को काम करते से पहले सबसे पहले जो सेटिंग देखनी होती है वो है ऑटो सेव। यानी आपके इमरजेंसी के टाइम जब आप बहुत ही बुरे वक्त में होते हैं, यानी आपका टाइमलाइन करप्ट हो गया है, डिलीट हो गया है या ऑटो सेव आपने इसको सेव नहीं कर पाए हैं, लाइट जाने की वजह से सिस्टम में कोई प्रॉब्लम आ गई है, तो किसी भी कारण से आपका सिस्टम में कोई भी करप्शन आ गया है, इंटरप्शन आ गया है, तो उस समय आपके लिए एक ही लाइफलाइन होती है, वो है ऑटो। ऑटो सेव काम क्या करता है? सबसे पहला ऑटोमेटिक टिक होता है automatically save project, automatically save every 15 minute, maximum version 20। यानी जब आप किसी प्रोजेक्ट पे काम करते हैं उस समय ये सिस्टम ऑटोमेटिक आपके प्रोजेक्ट को उतने मिनट के बाद जितनी संख्या आप यहां देते हैं उतने मिनट के बाद आप इसको 1 मिनट दे सकते हैं, 20 मिनट दे सकते हैं, 30 मिनट दे सकते हैं, आपके ऊपर है आप कितने मिनट देना चाहते हैं। जनरली लोग क्या करते हैं, 5 मिनट रखते हैं। यदि कोई ज़्यादा बड़ा प्रोमो टाइप के एडिट कर रहे हैं कि 10-15 सेकंड का एडिट है, उसमें एक एक कट बहुत इंपॉर्टेंट है, तो उसको 1 मिनट में ले आते हैं, जिससे क्या होता है हर 1 मिनट के बाद में आपकी उसकी एक बैकअप कॉपी ऑटोमेटिक सेव हो जाती है जहां पर आपने उसको लोकेशन दे है सेव करने के लिए, जिसकी सेटिंग के बारे में हमने ऑलरेडी आपको जब प्रोजेक्ट सेटअप में बताया था कि कहां पर इसको प्रोजेक्ट सेव करेंगे, तो वहां पर यह ऑटोमेटिक उतने मिनट के बाद में सेव हो जाएगा। और उस फोल्डर में जहां पर आपने पोस्ट पाथ दिया हुआ है वहां पर उसके कितने वर्जन होंगे, 20। इस समय यदि यहां पर हम 15 रखे हुए हैं और 20 का मतलब यह है कि हर 15 मिनट के बाद आपका एक प्रोजेक्ट कॉपी ऑलरेडी सेव होगी, तो यहां पर आपको 20 मतलब 300 मिनट का बैकअप आपके सिस्टम में ऑलरेडी होगा। पिछले 300 मिनट में जब जब आपने काम किया, जो जो काम किया है, हर 15 मिनट के बाद की एक कॉपी आपको आपके सिस्टम में कॉपी सेव मिलेगी। आप अपने प्रोजेक्ट को सेव करें या ना करें, लेकिन ये सिस्टम ऑटोमेटिक आपके प्रोजेक्ट को सेव करती रहेगी। और जब भी कोई आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो आप वापस जाइए जिस भी टाइम के, क्योंकि वो सेविंग टाइम के हिसाब से होती है, जिस समय आपको टाइम पे जाना है तो वापस उस प्रोजेक्ट को उसी टाइम के ऊपर आप ओपन कर सकते हैं। ऑटो सेव का यूटिलाइज कैसे करेंगे इस बारे में हम आपको आगे बताएंगे कि ऑटो सेव फाइल का कैसे यूटिलाइज करते हैं। अभी फिलहाल यहीं पर इतनी सेटिंग ही काफ़ी है आपके लिए। इस ट्यूटोरियल में इतना ही।
Thank you for watching. तो आप हमारे साथ बने रहिए, देखते रहिए, सीखते रहिए और अगले वीडियो तक रामा की राम राम।